विडियो को लाइक कर देना अगर मेरे चेल में पहली बार आये हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना इस मेकप लूक में जितने भी प्रोडक्स का यूज किया है उन सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रप्शन बुक से मिल जाएगा अगर आप कोई भी चीज प्रचेज करना चाहते हो तो हां से आप लिंक बि जागे उस चीज को प्रचेज कर सकते हो तो चोले शूरू करते हैं हांच की वीडियों तो सबसे पहले मैं अपने स्कीन केर करूझक स्कीन केर के लिए जैसे कि आपको पता कि मैं सबसे हब indigo Labs पे टोनर apparat आ करती हूं यहां पर मैं बायोटीक की लिपाम यूज करूँ हूँ अपने लिप्स को मौशुराइजर करने के लिए एंदेन अपलाए लेकमी पीछ मिल्क मौशुराइजर करें अब मैं इनसाइड का प्राइमर यूज करूँगी यह वाला मेकप लुक बहुत ही अफोड़ेबल है जितने भी मैंने प्रॉडक्त यूज के वह सभी अफोड़ेबल है आप इसली इस मेकप लुक को क्रेट कर सकते हो उसके बाद मैं अपने आइब्रोज को सेट कर लूँगी एक स्पुली के हेल्प से मैं नीचे के तरह में को कॉम करूँगी और फिर में हापे स्वीस बीट्वी वाला जेल आइलाइनर है इसकी हेल्प में अपने आइब्रोज को फिल कर लूँगी इससे आइब्रोज को फिल करना बहुत ही ईजी और सिंपल हो जाता है इसके बाद में हापे कंसीलर अप्लाई कर लूँगी अपनी जो में आइब्रोज को सेट जो लाइन क्रेट की थी हाँ पे उनको अच्छी तरह डिफाइन करने के लिए एक छोटी बर्स की हैल्प से मैं इसको पूरे अच्छी तरह सेट कर लूँगी उसके बाद आपको कॉम्पेक्ट के साथ जरूज को सेट करना है अपनी कंसीलर को उसके बाद ही हाँ पर मैं आइश्याडव का कलर पिक करूँगी जो सारी है रैड कलर की उससे मिलता जो जो यहां पर ट्रांजिक्सिन कलर अप्लाई कर लूँगी और उसके बाद यहां पर स्वीज बीट्वी का लिक्विड आई लिक्विड आइश्याडव इतना अच्छा है ना जो बीगनर से उनके लिए तो बहुत ज्यादा यूजफुल रहे गई है इसको अप्लाई करना आपको जैसा चाहिए आपको बीग क्रेयरोंगी और तुछ घूट के लगे और यूजफुल आपको अच्छा लगे आप एपने हिसाब से कर सकते हैं अ उसके बाद में यहां पर लिक्मी की काजल अप्लाई कर लोंगी उसकी बाद में एक जो छोटे वाला बर्श होता है उ कर लूंगी अपने जो लेस है उनको कहल करने के लिए вмैं अपना जो मेरा बेष है वह यहाँ पर कर ćek小 Video है करो यहाँ पर यहाँ पलबेश का फांडेशन हो आपि य्यूज कर सकते हों प्रहट करने से फेले प्लेड़ को अच़ आपने पानि में टिप कर ले के बाद यूज करना है और इसके बाद मैं SQ का यहाँ पर पर यूज कर रही हूं अगर आप पर यूज करते हूं तो एक अच्छी फिनिशिक आपके फेस पर आ जाती है उसके बाद ही आप इक में कंटोरिंग कर लोंगे पर फेस पर अपने फेस को पतला दिखाने के लिए आ टाइम तक स्टे करेगा देखे मेरा जो फांडेशन वह बिल्कुल भी केकी नहीं क्योंकि मैंने अपनी ब्लैंडिंग को अच्छी से टाइम दिया है यहाँ पर जो मैंने कॉंटोरिंग की थी महाँ पर में ब्रॉंजर यूज कर लोंगी और जहां जहां पर मुझे ょ examiner ऐसके ब्लश कर लोगी तो उसकी बाद मैं जाहां पर लो प्रॉंज कर रहरे हु हूं लैक Walkmika बहुत प्यारा ब्रॉंज रोh हाइलाइटर अपने चिक एरिया को हाइलाइट करने के लिए अप हाइलाइटर यूज कर सकते हो उसके बाद जो मेरे आई ब्रूस की बोन से हमाँ पर मैं थोड़ा सा हायलाइटर अपलाइट कर लोंगी इनको अच्छे से दीफाइंड करने के लिए इनर को भी वोटर लाइन के निचे भी थोड़ा सा जो मेरे आई शेड़ो में कलर दिया था वो अपलाई कर लूँगे और लास्ट में में यहाँ पर मेकप सैटिंग स्प्रे यूज़ कर लूँगी और लैसिस आपने देखी लिए है यहाँ में रेड क्लर के अपनी साडी से मैच करते बहुत प्यारा कलर है सभी के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बुक से मिल जाएंगे अगर आप कोई भी चीज परचेस करना चाहते हो तो आप परचेस करते हो सभी जो भी मेने आप ए प्रोड़क्ट यूज़के सभी अफोरेबल है करते है